रोहिंग्या मुसलमानों की हालत इस्लामिक देशों में बेहद खराब है, जहां इन्होंने शरण ली है। इन देशों से अब इन्हें भगाया जा रहा है। म्यांमार, शिविरों में रह रहे हैं विस्थापित रोहिंग्या। आजीविका, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्याप्त भोजन पर कड़े प्रतिबंध। बांग्लादेश, निर्जन द्वीप में रोहिंग्या दुर्गंध भरी बसावट में रहने को मजबूर। ना पर्याप्त भोजन मिल रहा है और ना ही समुचित स्वास्थ्य सेवा। इंडोनेशिया, करीब 100 रोहिंग्या शरणार्थियों का एक समूह चार महीने की समुद्री यात्रा कर जब इंडोनेशिया पहुंचा तो प्रशासन ने उन्हें उतारने से ही इनकार कर दिया। मलेशिया, म्यांमार से मलेशिया जा रहे बत्तीस रोहिंग्या मुसलमानों की समुद्र में भूख से मौत हो गई। इनके जहाज को मलेशिया में प्रवेश करने नहीं दिया गया। इन मुस्लिम देशों का ये दोहरा रवैया है। एक तरफ ये उम्मा यानी वैश्विक मुस्लिम भाईचारा सिद्धांत की दुहाई देते हैं और दूसरी तरफ उनको शरण नहीं देते हैं, बल्कि अपने अपने देशों से निकाल रहे हैं। वहीं भारत ने मानवता दिखाते हुए अंडमान सागर में फंसे इक्यासी रोहिंग्याओं को बचाया है। करीब दो सप्ताह से ये लोग समंदर में फंसे हुए थे। ये जानते हुए भी कि ये भारत की आंतरिक सुरक्षा के लिए खतरा है। इन रोहिंग्या मुसलमानों के आतंकी घटनाओं में शामिल होने की बातें सामने आई हैं। भारत में ये आपराधिक गतिविधियों को अंजाम देते हैं, यानी ये देश की सुरक्षा के लिए बड़ा खतरा है। दूसरी तरफ भारत सरकार के सामने ये बड़ी चुनौती है कि इन रोहिंग्याओं को वापस भेजा भी जाए तो आखिर कैसे, क्योंकि भारत में एक बहुत बड़ा तबका इनके संरक्षण की बात करता है, इनके मानवाधिकारों की बात करता है, लेकिन जब इन रोहिंग्याओं को मुस्लिम देश अपने यहाँ से बाहर करते हैं तो ये चुप्पी साध लेते हैं। ये रोहिंग्या हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, जम्मू, हैदराबाद समेत अनेक जगहों पर आसानी से पहुंच गए हैं और रह रहे हैं। प्रश्न ये उठता है कि रोहिंग्या देश के अनेक राज्यों में कैसे पहुंच गए? इनको दिल्ली, हैदराबाद और जम्मू लेकर कौन गया? इनके मददगार कौन हैं? क्या इनकी पहचान उजागर नहीं होनी चाहिए? इसकी गहनता से जांच होनी चाहिए और देश की आंतरिक सुरक्षा से खिलवाड़ करने की छूट किसी को नहीं मिलनी चाहिए।